मैं तो भूमिका ही बना पाया सांख्य की, उसी में लग गई घंटन महाराज। महाराज जी की प्रतीक्षा भी हो रही थी। मोक्ष द्वारम पाप। तो लगे हाथ कपिल ने कहा, माता जी एक चीज भी समझ ले में, साधु कौन है? दुनिया में बड़े भारी प्रश्न है, संत कौन है, साधु कौन है? साधु को जानना सबसे कठिन है। स महात्मा सुदुर्लभ। परमात्मा को पहचानना, दुनिया में भक्त को, भगवान को तो फिर भी श्रद्धा से थोड़ा बहुत समझ लिया गया है, पर भाई किसी महात्मा को पहचानना जगत में सबसे कठिन कार्य है। उसकी अनुभूति उसके अपने अनुसार है, उसकी तरंग, उसकी मस्ती। हाँ। हमारे राधारमण जी में एक महात्मा आयो, दर्शन कर है, बड़ा सिद्ध परमहंस श्रेणी का सा महात्मा। मंदिर में खड़ा हो, पीछे जाए, कभी आगे आवे, किसी दो को इधर करे, दो को उधर करे, हम खरी खोटी सा दो चारन को। अब ब्रज को वैसो ही होवे तो महाराज, बाकी तो स्तुतियां आप जानो ही हो का भाषा में चले महाराज। दो चार या को वो कुछ लोग भी घबरा में हमें महात्मा है, कुछ उल्टा बोल दें अपराध लगे, सुरक्षा रक्षा वाले भी। हमारे दयाराम जी ने तो कल कमाल कर दिया महाराज। महाराज जी आपके सारथी जो हैं हमारी पूरी यात्रा के सार लिए बैठे हैं महाराज। अब मैं ज्यादा नहीं बोलना चाहता, बस महाराज जी समझ गए। श्री कमल नयन दास जी महाराज, इनका थोड़ा, ये तो बुंदेलखंड के हैं ना आप, इनका बुंदेलखंड में होकर अगर कोई ब्रज आ जाए तो क्या वर्जन होगा, वैसा वाला सिस्टम बाबा का। अब एक दिन हुआ रोज आए जा तो 3-4 दिन है गए, सबरे लोग परेशान। हम भी एक दिन मंदिर पहुंचे तो देखें हाथ में सोठा और लंबा चौड़ा महात्मा, केवल नीचे को अंग वस्त्र। हमने बड़ी विनम्रता से उसको दंडवत प्रणाम किया। हमने पूछा, महाराज जी क्या बात है, हम आपसे ये नहीं कह रहे आओ आगे आओ धैर्य रहो, आप बड़े हो, हमारी क्या सामर्थ्य हम आपसे कुछ पूछें, पर आप एक चीज तो बताओ, आपकी इस मस्ती का रहस्य क्या है?
ये बात क्या है? क्योंकि महात्मा तो लीला करता है महाराज, ये बात क्या है? तब महाराज महात्मा एकदम सौम्य पड़ गया और सहजता से बोला, लाला तेने बढ़िया बात पूछी। हमने कहा बताओ तो सही। बोला बात बस इतनी सी है, हमारा भाव तो ये है, जब कक्षा में अध्यापक पढ़ाता है तो अध्यापक कभी भी किसी गंभीर विद्यार्थी पर ध्यान नहीं देता, चंचल विद्यार्थी पर ध्यान देता महाराज। जो पढ़ने लिखने वाला होगा उस पर ज्यादा ध्यान नहीं, बोले तो खुद ही पढ़ लेगा, पर जो पीछे खड़ा होके सबसे अनपढ़ गंवार मूर्ख होवेगा उस पर बार बार उंगली करेगा कि ये ठीक है कि नहीं, ए तुझे समझ आई कि नहीं, तू पढ़ रहा है कि नहीं, बार बार उसी को पूछेगा, उसी पर दृष्टि रखेगा। तो हम तो दंडता इसलिए करते रहते कि हमारे राधारमण लाल की हम पर दृष्टि पड़ जाए। हम बोले तुम सब तो तैर रहे थे तो डूबा हुआ था महाराज, उसका अपना अपना अनुभव है। जगत में महात्मा को समझना कहां सरल है महाराज। संत और भगवंत वही तो है जिसे जो समझने की वस्तु नहीं है, जो समर्पण की वस्तु है महाराज। समझ के पाओगे भी क्या? एक आदमी को हमने दूध दिया महाराज जी, दूध दिया महाराज जी, गजब का दूध हमारी गैया का, बढ़िया गीर की चकाचक गैया, और केवल घास फूस नहीं, कभी कभी मौको लगता तो वाई खवाए आम, तो दूध भी निकलतो मैंगो फ्लेवर को महाराज, और फिर तो वह बादाम और फिर काजू, और फिर क्या मजा महाराज। हम सुनो गांधी जी खवाए थे अपनी बकरी को मेवा, वह को दूध पी तो क्या जरूरत पड़ेगी, अगर कुछ पीने की जरूरत पड़ेगी क्या महाराज, चकाचक। हमने कहा ले दूध पिए। आजकल का युवा बच्चा बोला दूध पीने से क्या होता है, बताइए इसमें क्या गुण है, कुछ लिखा तो है नहीं, आपने गैया से निकाल के हमें दे दिया। हम बोले कैसे बताया? मैंने कहा ये ज्यादा दिमागदार बच्चा है भैया, अच्छा है, ऐसा नहीं नहीं ऐसे नहीं। हम बोले ठीक है, लेबोरेटरी में भेज दिया हमने दूध। 2 दिन के बाद भैया आई रिपोर्ट, शशि जी 2 दिन के बाद रिपोर्ट आई, इसमें इतना फैट, इतना कैल्शियम, इतना ए से जेड तक विटामिन है, ये फलाना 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 फलाना, ये हमने दिखाया उसको कागज, मैंने ये देख। बोला महाराज दूध तो सच में बड़ा गजब का था, अब लाओ दूध। मैंने कहा अब दूध क्या लाबू, तो गयो लेबोरेटरी में नाली में, अब तो इसको फ्रेम लगा और कमरा में दर और रोज दंडोत करिए उसको महाराज। अब क्या हमारी बात मान करके पी लेता तो ये गुण कागज नहीं बोलते, ये गुण तेरा शरीर बोलता महाराज, तो कागज थोड़े ना बोलते।
ऐसे ही अगर संत भगवंत को समझ भी गए तो तुम्हारे पास केवल रिपोर्ट कार्ड होगा, और क्या होगा। और अगर ज्यादा झंझट किए बिना समर्पित हो गए तो तुम्हारे पास स्वयं राघवेंद्र सरकार खड़ी हो गई। महाराज।